हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर मेरे यार चैनल अर्पित कॉन्सेप्ट में। जैसा कि आपको पता है कि अनुपात और समानुपात की सीरीज चल रही है और इसमें यह आपकी नेक्स्ट क्लास है जिसमें आज हम क्वेश्चन करेंगे 82 से और अपने कोशिश करेंगे कि 95 तक क्वेश्चन कर लें। तो 81 क्वेश्चन आपको मैंने करवा दिया था नेक्स्ट लास्ट क्लास में। 82 क्वेश्चन अपना देखिए, जो बहुत आसान क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन पढ़िए पहले कि तीन संख्याओं का योगफल 98 है, यदि पहला और दूसरे का अनुपात दो अनुपात तीन और दूसरे और तीसरे का अनुपात पाँच अनुपात आठ है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, वैसे मुझे को करवाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं करवा देता हूँ। जिस बच्चे से आता है वो वीडियो को स्किप करके अगला क्वेश्चन देख लेगा। तो देखिए आप पहला और दूसरे का अनुपात क्या दे रखा है, दो अनुपात तीन, और तीसरा और चौथे का अनुपात, दूसरा और तीसरे का अनुपात दे रखा है आपका पाँच अनुपात आठ। तो यदि आप वीडियो, यदि आप सारी क्लासें देखी हैं आपने मेरी, तो आपको ये पता होगा मैं आगे पीछे के अकॉर्डिंग तीन लिख देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ पाँच। इस वाले फॉर्मेट से होता क्या है, जो बच्चा इस, देख रहा है वीडियो को पहली बार, तो इस फॉर्मेट से होता क्या है भाई, ये जो आगे पीछे के अकॉर्डिंग मैंने लिखा है, इस तरह से आप कहीं तक भी अनुपात निकलवा ले आपसे आपसे ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात ई अनुपात एफ अनुपात कहीं तक भी निकलवा ले, वो इसी फॉर्मेट से आप इसे कर दोगे हर क्वेश्चन को। तो इस तरह क्वेश्चन फिलहाल पीछे हो चुके हैं। अब ये वाला क्वेश्चन करते हैं अपना। तो ए बी, ए का अनुपात निकला आपका पाँच दूनी दस, बी का पंद्रह और इसका ट्वेंटी फोर। तो देखिए अनुपात के हिसाब से दस अनुपात पंद्रह अनुपात चौबीस है, तो टोटल कितना हो गया भाई अनुपात के हिसाब से, टोटल आपको हो जाएगा फोर्टी नाइन यूनिट। और फोर्टी नाइन यूनिट की वैल्यू क्वेश्चन में देखो दे कितनी रखी है, कुल योग दे रखा है इसने नाइन्टी एट, तो forty nine unit equal to ninety eight और वन यूनिट इक्वल टू अगर आप डिवाइड करोगे तो आपका ये टू आ जाएगा। आपसे पूछिए दूसरी संख्या यानी पंद्रह बराबर पूछिए तो fifteen unit equal to fifteen to जा थर्टी। क्लियर, आंसर क्वेश्चन का आ गया। तो क्वेश्चन आसान था। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे अब अपना। तो स्टूडेंट्स जो 82 क्वेश्चन था वो तो अपना आसान था। 83 क्वेश्चन देखिए, इसे थोड़ा मैं आराम से समझाऊंगा। हीरे के एक टुकड़े का मूल्य उसके भार के वर्ग के अनुसार परिवर्तित होता है, मतलब जितना उसका भार होगा उसका मूल्य उसका वर्ग के, उसके वर्ग के बराबर होगा। तदनुसार यदि हीरे का मूल्य इतना है, यानी पाँच हज़ार एक सौ चौरासी मूल्य का एक हीरा होगा, उसे तीन टुकड़ों में अगर काट दिया जाए तो उसका भार एक अनुपात दो अनुपात तीन हो जाता है। इस प्रकार काटने से हुई हानि आपको बतानी है। तो भाई हीरा अगर नहीं कटा होता तो हीरे का वजन होता कितना, तो हीरा अगर नहीं कटा होता तो हीरा समझ लो इस तरह से होता आपका। तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हो, यानी इसे काट के बेचा वन में, इसे टू में, इसे थ्री में। अगर हीरा नहीं कटा होता तो उसका वेट कितना हो गया अभी टोटल, टोटल इसका वेट हो गया सिक्स यूनिट। ये भार की बात चल रही है। अब आपने जैसे कि क्वेश्चन में स्टार्टिंग वाली लाइन में पढ़ा है कि हीरे का जो टुकड़ा है उसके हीरे का जो टुकड़ा है उसका मूल्य उसके भार के वर्ग के बराबर है। तो मूल्य कितना हो जाए हो जाएगा अभी, मूल्य मैं इधर लिख देता हूँ, तो इसका मूल्य कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स यूनिट। यानी हीरा अगर नहीं काट के हमने बेचा होता तो वो कितना यूनिट का होता? थर्टी सिक्स यूनिट का। काट के बेचा तो पहला हीरा वन यूनिट में, तो इसका जो आपका मूल्य है वो कितना हो जाएगा भाई? जैसे ये क्वेश्चन भी दे रखा है कि भार के वर्ग के अनुसार, तो इसका मूल्य आपका कितना हो गया? मैं मूल्य लिख देता हूँ इसके लिए। पहले वाले हीरे का मूल्य हो गया एक यूनिट, दूसरे वाला हीरा कितना आपका टू यूनिट का, यानी इसका मूल्य हो गया चार यूनिट। इसका मूल्य कितना अभी थ्री यूनिट, सॉरी वेट कितना है थ्री यूनिट, तो मूल्य कितना हो गया नौ यूनिट। तो हीरा अगर हमने काट के बेचा तो आप देखो हमने टोटल हीरा बेच कितने का दिया, तो आपको दिख रहा होगा फोर्टीन यूनिट का। अगर आप हीरा नहीं काटते तो कितने यूनिट का बेचते? थर्टी सिक्स। और हीरा अगर आपने काट लिया तो कितने यूनिट का बेचोगे? फोर्टीन यूनिट। तो दिख रहा होगा आपको यहाँ पे कितने यूनिट का लॉस हो गया हमें, ट्वेंटी टू यूनिट का। वैसे तो ये प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन था ये, इसमें इन्होंने दे दिया। तो आपको थर्टी सिक्स हीरा कटने से पहले कितने रुपए का था अभी? हीरा कटने से पहले था पाँच हज़ार एक सौ चौरासी, यानी फाइव वन एट फोर। अब आप वन यूनिट इक्वल टू निकालोगे तो देखो डिवाइड करोगे तो ये आ जाए आपका वन फोर्टी फोर इसका आ जाएगा। आप देखो वन फोर्टी फोर आ गया, आपको टोटल लॉस हुआ है ट्वेंटी टू यूनिट का। तो आपको करना क्या है, आपको ट्वेंटी टू बराबर निकालना है, यानी वन फोर्टी फोर की आप इंटू कर दोगे ट्वेंटी टू से, तो वही इंटू कर देना। फिलहाल इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका क्वेश्चन का आंसर है, यानी थ्री वन सिक्स एट करके देखना, आंसर बिल्कुल यही है आपका। क्लियर। तो बहुत इजी क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं था क्वेश्चन, लेकिन था क्वेश्चन बढ़िया। तो चलिए स्टूडेंट्स 84 नंबर का क्वेश्चन करते हैं और देखते हैं क्या है क्वेश्चन 84 का। तो 84 नंबर का क्वेश्चन आपको दिख रहा है, यदि ए ने एक्स रन बनाए, बी ने वाई रन तथा सी ने जेड रन बनाए तो एक्स अनुपात वाई बराबर वाई अनुपात जेड है और दोनों बराबर दे रखे हैं तीन अनुपात दो के। यदि ए, बी एवं सी की कुल रनों की संख्या 342 है तो प्रत्येक संख्या क्रम से क्या होगी। तो क्वेश्चन वैसे ज़्यादा भारी नहीं है, लेकिन मैं करवाता हूँ आपको, और जिस बच्चे से, जिस बच्चे ने क्वेश्चन कर लिया वो वीडियो को स्किप करके अगला क्वेश्चन देख ले। तो देखो एक्स वाई का रेशियो भी कितना दे रखा है अभी, तीन अनुपात दो, और वाई जेड भी इसके इक्वल दे रखा है, यानी वो भी तीन अनुपात दो है। तो जैसा कि आपको मैंने बताया है कि कहीं तक का भी रेशियो आपको निकालना है, एक्स वाई जेड आगे भी ए बी सी डी कुछ और हो तो आप इसी तरह निकालना, थ्री थ्री या नाइन, थ्री टू या सिक्स और टू टू या फोर। अब आप देखो क्या दे रखा अभी, नौ अनुपात छः अनुपात चार इसका रेशियो निकल गया। टोटल कितना है आपके ए बी सी के जो कुल रन है वो कितने, तीन सौ बयालीस। तो पहले यहाँ देख लेते हैं कितना यूनिट बैठेगा आपका, तो इसे ऐड करोगे तो आपका ये नाइनटीन यूनिट बैठेगा। तो नाइनटीन यूनिट इक्वल टू आपके पास रन कितने रन है आपके तीन सौ बयालीस। तो अब इसे अगर आप डिवाइड करोगे तो ये आपका एटीन टाइम्स जाएगा, तो one unit equal to eighteen clear, eighteen times ही जाएगा। आपसे पूछा क्या है, तो प्रत्येक प्रकार के मतलब तो प्रत्येक संख्या बताइए क्या है। नहीं नौ बराबर भी बताना, छः बराबर भी, चार बराबर भी। तो नौ बराबर बताओगे तो क्या लिख दोगे, अट्ठारह गुणा नौ। छः बराबर बताओगे तो अट्ठारह गुणा छः, और चार बराबर बताओगे तो अट्ठारह गुणा चार। चलो इस चीज़ को आप खुद करना, वैसे मैं कर दूंगा, आसान है, खुद करो जैसे एट्टी फोर क्वेश्चन। तो दोस्तों एट्टी फोर अपना क्वेश्चन हो गया, ये मल्टीप्लाई खुद कर लेना, आसान है, ज़्यादा भारी नहीं है। एटीन नाइन जा लिखना है, एटीन सिक्स जा लिखना है, एटीन फोर जा लिखना है, ठीक है। एट्टी फोर अपना क्वेश्चन हो गया। एट्टी थ्री क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो देखिए एट्टी फोर क्वेश्चन अपना हो गया, सॉरी एट्टी फाइव की तरफ करेंगे मूव ऑन, एट्टी फाइव की तरफ। तो दोस्तों एट्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन देखो, देखो कुछ धनराशि ए और बी में दो अनुपात पाँच अनु के अनुपात में बांटनी है। यदि ए को सौ रुपये मिले तो बी को कितने मिले, क्लियर है, आसान है भाई। ए और बी का अनुपात दे रखा दो अनुपात पाँच, ए का सौ है तो बी का आप निकाल सकते हो। इस क्वेश्चन को खुद कर लेना, मैं एट्टी फाइव छुड़वा रहा हूँ। एट्टी सिक्स क्वेश्चन के को देखते हैं। तो एट्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन अपना है, आपके पास नौ सौ रुपये हैं, नौ सौ रुपये को ए बी सी में बांटा जाए और उनमें बंटवारा इस प्रकार किया जाए कि ए की धनराशि का एक बटा दो बराबर बी की धनराशि का एक बटा तीन बराबर सी की धनराशि का एक बटा चार है, तो ए बी सी द्वारा प्राप्त की गई धनराशि कितनी होगी। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कर लिया वो आधे बच्चों ने, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो जिसने नहीं किया वो देख लो, पुरानी चीज़ याद आ जाएगी। तो ए की राशि का एक बटा दो बराबर है बी की राशि का एक बटा तीन बराबर है सी की राशि का एक बटा चार। तो यहाँ से आपको एक चीज़ याद आनी चाहिए, पीछे मैंने बताया था कि जो अपॉन में होता है वही उसका रेशियो होगा। तो मैं बोल सकता हूँ कि अपॉन में ए के टू है, तो A ratio B ratio C कितना आ जाएगा, दो ratio two ratio three ratio four. Ratio दे, रेशियो तो निकल गया अपना। अब रेशियो निकल गया, अब करना क्या है भाई, तो तीनों के पास टोटल रन कितने भाई, रन की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, रन नहीं राशि की बात हो रही है। तो टोटल राशि कितनी, नौ यूनिट। तो नौ यूनिट इक्वल टू टोटल राशि है कितनी क्वेश्चन में, नौ सौ। One unit equal to hundred आ गया। और आपकी तीनों की निकालनी है तो इसकी भाई आपका टू यूनिट दो ये हो जाएगा। ये तो क्लियर है, खुद कर लेते, चलो लिख ही दिया मैंने। तो आपका देखो कौन सा आंसर है, तो ऑप्शन नंबर इसका टू थ्री फोर यानी आपका ऑप्शन नंबर सी क्वेश्चन का आंसर है। तो 86 क्वेश्चन आसान था, करिए इसे। सेवन नंबर का क्वेश्चन करते हैं अपना। तो 87 नंबर का क्वेश्चन देखिए, एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच जीरो फाइव जीरो, पाँच जीरो नहीं फाइव जीरो, वही ये बात हुई है, कभी आप पाँच जीरो समझते हैं। एक सौ छब्बीस दशमलव पाँच जीरो को ए बी सी में दो अनुपात पाँच अनुपात चार में क्या करना है, बांटना है। तो अनुपात तो दे रखा है भाई ए बी सी दो अनुपात पाँच अनुपात चार में बांटना है। चलिए टोटल देखेंगे कितना, पाँच और पाँच चार नौ दस ग्यारह, यानी ग्यारह यूनिट इक्वल टू कितना है भैया आपका, ग्यारह यूनिट इक्वल टू आपका दे रखा है one two six five zero. फिर आगे पूछा गया तो बी का भाग ए के भाग की अपेक्षा कितना अधिक है, तो बी का भाग ए के भाग की अपेक्षा कितना अधिक है, तो इसमें अनुपात में ही निकाल लो आप इस रेशियो में, ये नहीं कि बी का और बी का और ए का पार्ट निकालोगे फिर उसके बाद देखोगे, इसे अनुपात में निकाल लो। तो ए बी का भाग ए के भाग से कितना अधिक है, तीन यूनिट, तो आपको कितना बराबर निकालना भाई, तीन यूनिट। तो वन यूनिट इक्वल टू कितना आएगा, तो डिवाइड करेंगे, डिवाइड करोगे तो इलेवन वन जा इलेवन, ये आपका सिक्स हो जाएगा, इलेवन वन जा इलेवन पॉइंट इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव। तो थ्री यूनिट इक्वल टू आपका कितना हो जाएगा, आप इसे मल्टीप्लाई कर दोगे थ्री से तो ये हो जाएगा आपका, तो थर्टी फोर पॉइंट फाइव इसका आंसर आ जाएगा। देखें क्वेश्चन का आंसर क्या है, thirty four point five, option number C question का आंसर हो गया। तो आसान क्वेश्चन था, मेरे करवाने का नहीं था, मैंने करवाया है फिर भी। चलिए क्वेश्चन को देखिए। चलिए डियर्स 88 क्वेश्चन देखते हैं अब अपना। तो 88 क्वेश्चन देखिए कि छः हज़ार दो सौ रुपये को एक अनुपात एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटा पाँच अनुपात के अनुपात में बांटने पर प्राप्त होने वाले तीनों भाग क्रम से होंगे। तो डियर्स देखो one upon three sorry one upon two ratio one upon three ratio one upon five. तो पहले तो इसे करेंगे अभी सिंप्लीफाई, जैसे पीछे एक क्वेश्चन आया था इसमें बुक में, सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करेंगे, इसका जो एलसीएम होगा उससे इंटू कर देंगे सभी को। तो भी इसका एलसीएम बनेगा आपका ट्वेंटी नहीं बनेगा, थर्टी बन जाएगा, थर्टी बन जाएगा, सही थर्टी बन जाएगा। तो थर्टी से इसे लगा देते हैं इंटू, तो थर्टी से इंटू लगाते हुए ये हो जाएगा आपका फिफ्टीन, ये हो जाएगा आपका टेन और ये हो जाएगा आपका सिक्स। क्लियर। अब क्या है, तो राशि आपकी दे रखी है छः हज़ार दो सौ, तो टोटल देखना कितना यूनिट बनेगा, तो ये सोलह और ये इकतीस, यानी इकतीस यूनिट, यानी thirty one unit equal to कितना, छः हज़ार दो सौ। तो वन यूनिट इक्वल टू देखो सिंपल दिख रहा है कि दो बार कट जाएगा, यानी दो सौ आ जाएगा। पूछना क्या चाह रहा है, तीनों के भाग पूछना चाह रहा है। तो fifteen unit equal to one unit equal to two hundred, fifteen equal to पंद्रह दूनी तीस और दो जीरो। थोड़े बड़े बना देता हूँ, छोटे बन गए। क्लियर, ये क्वेश्चन का आंसर आ गया। तो 88 क्वेश्चन अपना हो गया, आसान था क्वेश्चन, कॉपी कीजिए। तो स्टूडेंट्स 88 का अपना क्वेश्चन हो गया, आसान था क्वेश्चन। 89 क्वेश्चन देखते हैं और ये लैंग्वेज जो आपको करेगी कंफ्यूज करेगी। देखिए क्वेश्चन क्या है। कागज़ के बंडलों से भरे हुए एक बक्से का भार 36 किलोग्राम है। यदि बक्से का भार और कागज़ के भार, बक्से का भार और कागज़ के बंडलों के भार का अनुपात तीन अनुपात बाईस है, तो उन कागज़ों का भार किलोग्राम सॉरी ग्राम में कितना है। देखिए यानी किसका भार दे रखा है, बॉक्स का भार। मैं बॉक्स लिख देता हूँ और पेपर का, कागज़ का भार यानी पेपर लिख देता हूँ। इनके बीच का भार का अनुपात कितना है, रेशियो कितना है, तीन अनुपात बाईस। अब कागज़ का जो बंडल था उस एक बक्से में भरा हुआ था, बक्से में कागज़ का बंडल भरे हुए थे और उसका भार कितना था, थर्टी सिक्स किलोग्राम। तो देखिए यहाँ पर टोटल करोगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव यूनिट। अच्छा आपसे आंसर पूछा है किसमें, आपसे आंसर पूछा है इसने ग्राम में, तो ऐसा करो जो किलोग्राम है उसे ग्राम में चेंज कर लो। तो वन यूनिट इक्वल टू आपका कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स और फिर आपका ट्वेंटी फाइव। ये जो मैं इसके हंड्रेड दो जीरो है, मैं इसे भी थोड़ा इजी करने के लिए मैं इसमें दो जीरो की जगह मैं हंड्रेड कर लेता हूँ, फिर इसे पच्चीस चौका कर लेता हूँ और छत्तीस की चार से गुणा करेंगे, एक जीरो बढ़ा देंगे, तो छत्तीस चौका यानी छः चौक चौबीस का चार कैरी दो और जो बारह यानी चौदह चालीस आ गया वन यूनिट इक्वल टू। अब आपसे पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है आपसे कागज़ के, कागज़ का भार कितना है, तो कागज़ का भार भी कागज़ कितना आ गया बाईस यूनिट। तो twenty two unit equal to निकालना, यानी आपको क्या करना है, एक यूनिट में ट्वेंटी टू यूनिट की आप क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, तो दोहरी गुणा मल्टीप्लाई करना है, तो डायरेक्ट लिख दूँ तो डी एस एट वन इसके लिए इतना समझ में आया होगा, ये भी समझ में आएगा, ये भी समझ में आएगा। अब देखो ये मल्टीप्लाई का काम है, ये खुद कर लेना, मैं डायरेक्ट इसका आंसर लिख देता हूँ। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी है, यानी three one six eight zero. आप मल्टीप्लाई करना, आंसर आपका एग्जैक्ट आएगा। क्लियर। एट्टी नाइन क्वेश्चन हो गया, नाइन्टी क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करेंगे, पहले देख लो क्वेश्चन करते हैं अपना। एट्टी नाइन तो हो गए, नाइन्टी क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्टी क्वेश्चन देखिए, छत्तीस सौ रुपये के कुल लाभ को का खा और गा में इस अनुपात में वितरित किया जाना है कि क और ख का अनुपात पाँच अनुपात चार, ख ग का अनुपात आठ अनुपात दो है। तो लाभ में गा का हिस्सा क्या होगा? देखो ये सिंपल क्वेश्चन है, इसे आप खुद करना है। इसमें क ख ग का अनुपात आप निकाल लेना, जैसे आपने अनुपात निकाला होगा पीछे क्वेश्चन में, देख लेना आप इसे खुद, नहीं आए तो मैं बता दूंगा। सही कमेंट बॉक्स में इसका आंसर भी बताना मेरे को। तो 91 क्वेश्चन आप 90 क्वेश्चन खुद करोगे, 91 क्वेश्चन एक बार पढ़ के देखते हैं क्या है। एक हज़ार पचास को ए बी सी में इस प्रकार बांटें कि ए बी का अंश इतना दो अनुपात तीन तथा बी सी का अंश जो है वो छः अनुपात पाँच, एक अंश बताना। देखो ये क्वेश्चन भी खुद कर लेना, आसान क्वेश्चन है। 92 क्वेश्चन है, 92 क्वेश्चन आपका, 92 क्वेश्चन भी भाई आप खुद करोगे, आसान क्वेश्चन है। मैं 93 क्वेश्चन बताऊंगा, 93 क्वेश्चन बहुत अच्छा है। तो 93 क्वेश्चन देखिए अपना, ए बी सी में 555 की राशि एक बटा चार अनुपात एक बटा पाँच अनुपात एक बटा छः के अनुपात में बांटे जानी थी, परंतु वह गलती से चार पाँच छः में बट गई। चलिए तो बांटनी थी कि भाई ए बी सी में ऊपर टांग दे रहा हूँ, फिर एक बटा चार अनुपात एक बटा पाँच अनुपात एक बटा छः। तो पहले तो करेंगे इसे हम सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने क्या बताया, तो जो बेस में होते हैं, यानी जो आपका बेस में है हर है आपका, उसका आप क्या ले लीजिए एलसीएम। तो चार पाँच छः का एलसीएम में आपका हो जाएगा बीस, तीस भी नहीं होगा, साठ हो जाएगा। क्लियर है, साठ ले ले रहे हैं तो साठ हो गया। तो ये आपका बना भाई पंद्रह यूनिट, ये आपका बना बारह, ये बना आपका दस यूनिट, यानी पंद्रह बारह दस यूनिट हो गया। लेकिन गलती से आपने बांटा किस अनुपात में, गलती से आपने बांटा चार पाँच छः के अनुपात में बांटना था इसमें, लेकिन गलती से आपने चार अनुपात पाँच अनुपात छः के अनुपात में बांटना है। तो देखिए राशि कितनी थी आपकी पाँच सौ पचपन। तो टोटल देखते हैं यहाँ पे टोटल कितनी है भाई। तो अगर इसे आप ऐड करोगे पाँच और दो सात और एक दो तीन, यानी thirty seven unit. Thirty seven unit equal to कितना भाई, थर्टी सेवन इक्वल टू आपका पाँच सौ पचपन। और वन यूनिट इक्वल टू आप निकालोगे तो देखो कितनी बार कटेगा, तो कितनी बार काटेंगे, देखो मैं इसे आ, काट दे रहा हूँ, पंद्रह बार कट जाएगा ये। मैंने अनुमान अनुमान लगा लिया। कैसे अनुमान लगाया, क्योंकि तीन सौ सत्तर की तीन ती सैंतीस की गुणा अगर आप दस से करोगे तो आएगा तीन सौ सत्तर, लेकिन आपको इकाई का अंक पाँच लेके आना और तीन सौ सत्तर से ज़्यादा है, तो सात के पहाड़े में इकाई का अंक पाँच जब भी आता है जब सात के आप पाँच से गुणा लगा दोगे, यानी पंद्रह बार ये डिवाइड हो जाएगा।
तो आपसे पूछना क्या चाह रहा है, आपसे पूछना चाह रहा है वो सी को कितना हिस्सा अधिक मिला, तो केवल सी का ही निकालेंगे। तो वन यूनिट इक्वल टू इतना और सी का कितना हो गया ten unit equal to one fifty. अब यहाँ और देखते हैं कितना, तो नौ पाँच चार नौ और छः पंद्रह यूनिट। फिर वही पंद्रह यूनिट बराबर हमें कितना लिखना पड़ेगा, वही बांटना गलती से इसी को है और गलती वाला ये चल रहा है हमारा। तो वन यूनिट इक्वल टू ये भाई आपका हो जाएगा सैंतीस, इधर दिख रहा होगा जब सैंतीस के सैंतीस में सैंतीस की मल्टीप्लाई पंद्रह से करो तो ये आएगा, पंद्रह की मल्टीप्लाई सैंतीस से करो तो ये आएगा। तो सिक्स यूनिट इक्वल टू कितना हो गया देखिए जरा, तो थर्टी सेवन की सिक्स से इंटू करेंगे, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू और अच्छा अठारह, अठारह और बाईस, यानी देखो आप कितनी राशि आपको अधिक मिल गई। तो दिख रहा होगा आपको कि सेवेंटी टू आपको अधिक मिल गई, यानी सी को अधिक मिल गई कितनी, सेवेंटी टू। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या होगा अपना, ऑप्शन नंबर सी क्वेश्चन का आंसर होगा। तो बहुत इजी क्वेश्चन था ये, तो हमें सॉल्व करना था, वन यूनिट बराबर निकालना था, फिर वन यूनिट बराबर निकाल के हमने सी का निकाल लिया। अगर सी को मिलना था बेसिकली कितना मिलना था, बेसिकली इतना, कितना दो सौ बाईस, लेकिन ये वाला काम जो हुआ था वो गलती से हुआ था, तो कितना अधिक मिल गया भाई, बहत्तर अधिक मिल गया। गलती से जो हुआ था वो ये वाला काम हो गया, मिलना था एक सौ पचास, गलती से उसे मिल गया दो सौ बाईस, तो मिल कितना अधिक गया, बहत्तर अधिक मिल गया। चलिए फ्रेंड नाइन्टी फोर क्वेश्चन देखते हैं अपना, एक क्वेश्चन और बचा है, फटाफट करते हैं इसे भी। तो नाइन्टी फोर क्वेश्चन देखिए, एक आदमी अपनी संपत्ति को इस प्रकार विभाजित करता है कि उसके पुत्र और पत्नी के शेयर, यानी लिख ले रहे लिख लेते हैं क्या, पुत्र का और पत्नी के शेयर का अनुपात दे रखा है इसने, तथा पत्नी और पुत्री, तो पत्नी और पुत्री भी टांग ले रहे हैं, पत्नी और पुत्री भी हमने टांग दी इधर। दोनों का अनुपात क्या है भाई, तीन अनुपात एक, यानी दोनों का, यहाँ पर भी ये तीन अनुपात एक है और ये भी आपका तीन अनुपात एक ही है अनुपात में। यदि पुत्री को पुत्र से इतने रुपए कम मिलते हैं तो पूरी संपत्ति बतानी। तो सबसे पहले तो हमें पूरी संपत्ति का यूनिट देखना पड़ेगा, कितना यूनिट होगा। तो वही बेस लगाते हैं, एक यहाँ लिख देता हूँ, तीन यहाँ लिख देता हूँ, ये नाइन हो गया, ये थ्री हो गया, ये वन हो गया। तो पूरी संपत्ति टीयर देखो हो कितनी गई, पूरी संपत्ति आपकी हो गई तेरह यूनिट, सही है। पूरी संपत्ति कितनी हो गई, तेरह यूनिट, और ये बराबर हमको निकालना है। तो दे क्या रखा अभी तेरह बराबर निकालने के लिए दे क्या रखा है, दे रखा है यदि पुत्री को पुत्र से दस हजार कम मिले, तो देखो पुत्री को पुत्र से कितने कम मिले, दिख रहा होगा पुत्री को पुत्र से कितने कम मिले भाई, यहाँ तो कम मिलने हैं उसे आठ यूनिट, आठ यूनिट बराबर कितना, दस हजार।
सही है। तो इक्वल टू निकालेंगे हम, कितना आ गया, वन यूनिट, एट वन जा एट, ये आपका एट हो जाएगा, और आठ दो आठ पंजे चालीस, यानी बारह सौ पचास आ जाएगा। तेरह यूनिट बराबर निकालना है, यानी बारह सौ पचास की मल्टीप्लाई लगा देना आप तेरह से, क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। तो ये काम आप खुद कर लेना, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। तो बच्चों कर ली होगी आपने मल्टीप्लाई, नहीं करी तो भी लिख ले रहा हूँ मैं आंसर इसका, सोलह दो सौ पचास इसका मल्टीप्लाई करके आंसर आएगा। तो नाइन्टी फोर अपना क्वेश्चन हो गया। फटाफट नाइन्टी फाइव क्वेश्चन और करते हैं, अपना इसे कॉपी कर लिया होगा आपने। क्वेश्चन करते हैं, और जो नाइन्टी फाइव क्वेश्चन है आज की क्लास का वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यानी नाइन्टी फाइव क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बेटर क्वेश्चन है, और टीचर्स इस क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा लेंथी करवा देते हैं। तो मैं इस क्वेश्चन को बहुत ईजी वे में करवाऊंगा आपको। ये आज की क्लास का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बार बार जोर दे रहा हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए, पूरे इसमें भूमि और जल का अनुपात एक अनुपात दो है। तो पूरा विश्व का मतलब है आपका ये पूरी पृथ्वी है, क्लियर। तो पूरी पृथ्वी, फिगर समझना, तो पूरे विश्व में किसका अनुपात भी, भूमि का और जल का। तो भूमि का और जल का जो रेशियो है वो कितना है, वन रेशियो टू, क्लियर है, वन रेशियो टू। तो देखना पूरे विश्व में भूमि कितनी है वन, जल कितना है टू, तो टोटल कितना हो गया भाई, टोटल पूरा विश्व हो गया हमारा तीन। अब आगे दक्षिणी गोलार्ध में यह अनुपात दो अनुपात ती-, उत्तरी गोलार्ध में यह अनुपात दो अनुपात तीन है। उत्तरी गोलार्ध का मतलब है, आपको ज्योग्राफी अगर आपने पढ़ी होगी तो आपको पता होगा, उत्तरी गोलार्ध का मतलब है ये वाला पार्ट, इसे क्या बोलते हैं, भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा के ऊपर आपका उत्तरी गोलार्ध, भूमध्य रेखा के नीचे आपका दक्षिण गोलार्ध, और दोनों ही पार्ट क्या होते हैं आपके बराबर होते हैं। चलिए, तो इस वाले पार्ट का रेशियो कितना दे रखा है इसने, दो अनुपात तीन, तो भाई टोटल कितना, तीन और दो पाँच। अब यहाँ से एक चीज़ आप समझिए, क्या ऐसा हो सकता है कि पूरी पृथ्वी अगर तीन हो और उसमें से आधी, तो इसका मतलब आधी तीन अगर पूरी पृथ्वी है तो आधी पृथ्वी यानी उत्तरी गोलार्ध कितना होना चाहिए, डेढ़ होना चाहिए। या फिर अगर ये पाँच है तो ये पाँच का डबल होना चाहिए। समझ में आ रहा है भाई, अगर आधी पृथ्वी ये पाँच मान लूँ तो ये पाँच का डबल यानी ये दस होना चाहिए, या फिर अगर ये तीन है तो ये डेढ़ होना चाहिए, ऐसे ही तो होना चाहिए। यानी कहने का मतलब यहाँ पे ये है, इन दोनों के बीच अनुपात होना कितना चाहिए भाई। अगर ये मैंने पाँच मान लिया सपोज, तो ये कितनी होनी चाहिए पूरी पृथ्वी, दस, यानी अनुपात इनके बीच हमेशा कितना होगा, दो अनुपात एक। तो इस वाले मैटर को हमें दो अनुपात एक में चेंज करना है, और दो अनुपात एक में चेंज करने के लिए पहले इसे आप बराबर कर लो। तो बराबर करने के लिए मैं यहाँ फाइव से इंटू लगाऊंगा, यहाँ टू से, सॉरी थ्री से।
इंटू लगाते ही आप देखो ये पूरे में इंटू लगेगी। चलो इसमें ये बताओ, ये पाँच तीन पंद्रह, ये पाँच तीन पंद्रह, अब अगर ये पंद्रह है तो ये कितनी हो जाए अभी, तीस हो जाए। यानी जिससे इसे जिस अनुपात में चेंज करना है ना उस अनुपात की मल्टीप्लाई इसमें और लगा दो, एक की मल्टीप्लाई इसमें लगाओगे तो आंसर वही आएगा। तो टोटल आपने ऊपर वाले को कितने से मल्टीप्लाई लगाई, फाइव टू या टेन से, तो टेन से मल्टीप्लाई इधर, टेन से इधर भी, इधर केवल आपने तीन से मल्टीप्लाई, एक से नहीं लगाई मैंने क्योंकि एक से लगाता तो मेरा वही आता, तो यानी तीन और तीन। तो पूरी भूमि पर जो आपकी पूरी पृथ्वी पर जो आपकी भूमि है वो कितनी है, दस, और पूरी पृथ्वी पर आपका जल कितना है, बीस। क्लियर। आधी भूमि यानी उत्तरी गोलार्ध में, ये तो मैंने फिगर समझाया है आपको, आधी पे कितनी भूमि हुई छः और यहाँ पे कितनी है नौ। तो इसमें से अगर इसे घटाओगे तो शेष आपका दक्षिणी गोलार्ध आ जाएगा, यानी घटा दो, यानी दक्षिणी गोलार्ध पर आपकी जो भूमि बनी वो कितनी बनी हुई आपकी फोर, और दक्षिणी गोलार्ध में जो आपका जल बना वो कितना मिला ग्यारह। यही क्वेश्चन का आंसर है। इस तरह से करते हैं इस क्वेश्चन को। क्लियर। बुक में इस क्वेश्चन का जो है वो तरीका बहुत ज़्यादा लेंथ दे रखा, आप इस क्वेश्चन को इसी तरह से करना, कॉपी कर लीजिए। आज की क्लास का वैसे लास्ट क्वेश्चन था, तो अगर कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आई है तो वीडियो को बार बार देखो, समझ में आएगा डेफिनेटली। और वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, तभी मैं जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा आपकी वीडियो आपके लिए बना पाऊँगा। और इसके बाद रेशियो के बाद मैं चैप्टर आपको कौन सा पढ़ाऊँ ये मुझे और बता देना नीचे कमेंट बॉक्स में।